किताबों की दुनिया से बाहर चलते हैं आज असल दुनिया में और देखते हैं qutub minar के बारे में, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था। ये शुरू होती है qutub minar, जो कि सूफ़ी संत बख्तियार काकी के नाम पे बनाई गई थी। और इसमें आप देख पा रहे होंगे जिस तरह से ये आयतें लिखी हुई हैं, जिसको कूफ़ी बोला जाता है। इसमें नक्काशी की जाती थी, इस तरह से इसको लिखा जाता था डिज़ाइन बना के, तो इसको कूफ़ी कहते हैं। ये इस्लामी स्थापत्य में इस तरह से डिज़ाइन बनाई गई हैं सभी इमारतों में। और ये qutub complex है। इस qutub complex में और भी बहुत सारी इमारतें हैं, जैसे quwwat ul islam है, alai darwaza है, अलाई मीनार है, इसके अलावा iltutmish का मकबरा है। ये है पांच मंजिला qutub minar, जिसकी पहली मंजिल कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवानी शुरू की थी और इसको पूर्ण किया तीन मंजिल जोड़ के iltutmish ने। अब ये इसमें जो तीन मंजिल दिख रही हैं और ऊपर की जो दो मंजिल हैं एकदम अलग हैं। नीचे की जो तीन मंजिल हैं वो लाल बलुआ पत्थर से बनी है और ऊपर वाली जो दो मंजिल दिख रही होंगी ये सफ़ेद बलुआ पत्थर से बनी है। इस qutub minar में कई सुल्तानों का योगदान रहा है। जैसे मैंने बताया आपको कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको बनवाना शुरू किया, फिर iltutmish ने इसको पूर्ण किया और बाद में फ़िरोज़ शाह तुगलक ने इसमें दो इमारतें ऊपर की जोड़ी हैं, जिसकी मरम्मत आगे चल के सिकंदर लोदी ने करवाई। तो इस तरह से इसमें कई सुल्तानों का योगदान है और ये पूर्ण हुई है कुछ बहत्तर दशमलव पाँच मीटर इसकी हाइट है। और ये qutub minar के दाहिनी तरफ आप एक गुंबद देख पा रहे होंगे जिसको alai darwaza बोलते हैं। इस alai darwaza की भी अपनी एक खासियत है। इसकी जो गुंबद आपको दिख रही है ये इस्लामी स्थापत्य में, जो भारत में जो इस्लामिक स्थापत्य हुआ उसमें ये पहली वास्तविक गुंबद है और विशुद्ध वैज्ञानिक तकनीक से बनी हुई भी ये पहली ऐसी गुंबद है। ये है alai darwaza जो कि qutub minar का प्रवेश द्वार है। और यहाँ पे ये जो स्थापत्य है ये खिलजियों ने करवाया था, अलाउद्दीन खिलजी का किया हुआ ये स्थापत्य है। और यहीं से भव्यता जुड़ती है सल्तनत स्थापत्य में। अब आप देख पा रहे होगे इसमें सफ़ेद संगमरमर का भी इस्तेमाल किया गया है, लाल बलुआ पत्थर का भी इस्तेमाल किया गया है। इसीलिए जॉन मार्शल साहब ने इसको इस्लामिक स्थापत्य का सबसे बड़ा हीरा बोला है। और वहीं पे फर्ग्यूसन और पर्सी ब्राउन ने भी इसको एक चरम बिंदु माना है इस्लामिक स्थापत्य का खिलजियों के स्थापत्य में। ये इंडो इस्लामिक आर्ट का भी एक एग्जाम्पल है। अब आप देख पा रहे होगे यहाँ पे जिस तरह से ये फूल बने हुए हैं, ये फूल जो हैं ये हिंदुओं के स्थापत्य से लिए हैं और इसमें बहुत सारे बौद्ध तत्व भी मिलते हैं हमको। तो ये जो स्थापत्य है ये हिंदू, मुस्लिम और बौद्ध तीनों का मिश्रण है। ये है इसकी अंदर की गुंबद, ये मैं अंदर से दिखा रहा हूँ आपको।
और यहाँ से हम प्रवेश करते हैं qutub minar की तरफ, जिसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया। qutub minar पांच मंजिला, जिसकी जो दूसरी मंजिल है ये सबसे ऊंची है और जो इसकी पांचवी मंजिल है वो सबसे छोटी है। ऊंचाई में अगर देखा जाए, यहाँ से ज़रूर आपको पहली मंजिल सबसे लंबी ऊंची दिख रही होगी, लेकिन इसकी दूसरी मंजिल ही सबसे ऊंची है। और पांचवी आप देख पा रहे होगे यहाँ से कि किस तरह से सफ़ेद अलग से दिख रही है। ये इसका भूतल है और भूतल पे इसका व्यास करीब छियालीस फीट है और जो शीर्ष है, इसका जो शीर्ष है उसका व्यास नौ फीट है। quwwat ul islam का ये आंगन, quwwat ul islam नाम की जो मस्जिद है उसके मैं आंगन में खड़ा हूँ यहाँ। और इस आंगन में सबसे ख़ास बात है ये एक लौह स्तंभ। इस लौह स्तंभ पे एक संस्कृत में लेख मिला है, खुदा हुआ अभिलेख एक है। ये मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, आपको दिख पा रहा होगा। ये एक लेख खुदा हुआ है संस्कृत भाषा में, ब्राह्मी लिपि में है ये। और इसी लेख से ये पता चलता है कि ये चौथी शताब्दी का है कुछ। और इस लेख से हमको ये पता चलता है कि ये किसी चंद्र शासक के नाम से है, तो जिसकी पहचान अभी की गई है गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय से, जिसको हम विक्रमादित्य के नाम से भी जानते हैं। चौथी शताब्दी में निर्मित ये लौह स्तंभ अपने आप में एक अच्छी एक तकनीक है, एक वैज्ञानिक तकनीक को दर्शाता है, क्योंकि ये विशुद्ध पितवा लोहे, पितवा लोहा जो है उससे बना है। और अट्ठारह सौ इक्यावन तक इस तरह का लोहे से बना हुआ हमको कोई भी ऐसा वस्तु देखने को नहीं मिलती। तो इसकी खासियत ये है, अब ये इतना पुराना हो गया है, चौथी शताब्दी की हम बात कर रहे हैं, आज से सोलह सौ सत्रह सौ साल पहले की, लेकिन इसमें जंग का एक भी आपको कतरा देखने को नहीं मिलेगा। इसको गरुड़ ध्वज भी बोलते हैं। और इसके शीर्ष पे एक छेद है, उसके ऊपर शायद गरुड़ की मूर्ति हो। इसको भागवत धर्म से जोड़ा गया है, विष्णु भगवान विष्णु से जोड़ा गया है और इसको इसीलिए गरुड़ पिलर भी कहा जाता है। और इसके आंगन में ये जो दीवार बनी है ये quwwat ul islam की मेहराब है एक तरह से। और दीवारों पे आप देख पा रहे होगे जो quwwat ul islam जो मस्जिद का निर्माण करवाया गया था, इसको सत्ताईस जैन मंदिरों को तोड़ के बनाया गया था। तो ये इसकी जो दीवार है इस पर बेल बूटे बने दिख रहे हैं और आपको कुछ उर्दू और फ़ारसी में भी लिखा दिखेगा। तो इस तरह से इसमें छेड़छाड़ जस्ट की गई है और इसको एक मस्जिद का रूप दिया गया था। ये इसी मस्जिद का हिस्सा है, जितने भी स्तंभ दिख रहे हैं, खंभे, और ये इसका पूरा गैलरी है।
इन खंभों पे आपको दिख रहे होंगे बेल बूटे किस तरह सजे हुए हैं, जो कि हिंदू स्थापत्य का नमूना है। जैन स्थापत्य, हिंदू स्थापत्य कुछ इस तरह से होते थे, उन्हीं का ये नमूना है। और इसी को तोड़ के या इसी को थोड़ा सा अलग से कुछ इसमें शैलियाँ जोड़ के इस quwwat ul islam मस्जिद का निर्माण कराया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, जो अभी इस समय जीर्ण शीर्ण अवस्था में दिख रही है। मेहराब बनवाई गई और ये विशुद्ध मेहराब भी नहीं है एक तरह से। तो यहाँ से जो स्थापत्य है ये सामने आपको दिख रहा होगा, अलाई मीनार इसको कहते हैं। qutub complex की अपनी यात्रा को जारी रखते हुए चलते हैं अब हम iltutmish के मकबरे की तरफ। और ये मकबरा बना है iltutmish का। इसको सुल्तान iltutmish ने खुद बनवाया था 1235 ईस्वी में, जब उसने सुल्तानगढ़ी का मकबरा बनवाया 1230 में, उसके 5 वर्ष बाद ये मकबरा बना है। और इसमें 3 मेहराब हैं, आप देख पा रहे होगे, ये 1, 2 और ये 3, 3 मेहराब हैं जिसमें इसका प्रवेश है। और पीछे वाली मेहराब जो है इसको बंद कर दिया गया है और इससे इसमें संगमरमर का भी इस्तेमाल हुआ है अच्छे तौर पे काफ़ी, और लाल बलुआ पत्थर से इसको बनाया गया है पूरा। इसी इमारत में सबसे पहले स्क्विंट टेक्निक का इस्तेमाल किया गया था एक गुंबद को बनाने के लिए, लेकिन ये गुंबद जो है ये टिक नहीं पाया। और ऐसा माना जाता है कि फ़िरोज़ शाह तुगलक ने इसके ऊपर एक गुंबद का निर्माण फिर से करवाया था, जो कि समय के साथ गिर जाती है और अभी इस प्रेजेंट स्टेट में यहाँ पे कोई गुंबद आपको देखने को नहीं मिलती। ये भी इंडो इस्लामिक स्थापत्य का एक नमूना है, जिस तरह से आप देख पा रहे हो यहाँ पे बेल बूटे बने हुए हैं, कमल का अंकन हमको देखने को मिलता है और कूफी का इस्तेमाल किया गया है। ये सुल्तान iltutmish यहाँ पे रेस्ट कर रहे हैं। हम वापस आ गए हैं quwwat ul islam मस्जिद के प्रांगण में, जिसको इस आंगन को बड़ा किया था iltutmish ने इस तरफ, और इसी आंगन को बाद में खिलजियों के समय अलाउद्दीन खिलजी ने इस तरह से और इसको दुगना कर दिया। और अब हम बढ़ रहे हैं अलाई मीनार की तरफ। ये है आज की तारीख में देखने को मिल रही जो इमारत अलाई मीनार, जिसको अलाई अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था। उसका ऐसा मानना था कि उसको qutub minar से भी दुगनी ऊंची एक इमारत बनानी है। और इसका हमको अमीर खुसरो की तारीख़ अलाई में भी जिक्र मिलता है कि उसने ऐसा चाहा था कि एक दुगना बड़ा मॉस्क quwwat ul islam से बड़ा बनाए और qutub minar से भी ऊंची एक इमारत बनाए, परंतु जिससे पहले इसको पूर्ण करा पाता उससे पहले ही उसकी मृत्यु हो गई और ये इसीलिए आपको अधूरी अवस्था में देखने को मिलती है।
इसी के साथ हम समाप्त करते हैं अपनी आज की ऐतिहासिक यात्रा, जो कि थी qutub minar और उसके कॉम्प्लेक्स में बनी इमारतों के ऊपर। इसके ऊपर एक बहुत ही अच्छी किताब लिखी है कैथरीन बी अशर ने, उसको अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। उसमें बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स में, डीप में सब कुछ बताया है। मैंने कोशिश की आपको उसके बारे में बहुत कुछ समझाने की, इस पूरी प्रांगण के बारे में। तो मिलते हैं अपने अगले ऐतिहासिक यात्रा के साथ किसी और मीनार, किसी और ऐतिहासिक स्थल पे। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो इसको सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक कर दें, इसको शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपसे किसी और दिन किसी और इमारत में।